नमस्कार, मैं Sushila Rai Dimri, welcome to my channel Roz ki Rasoi. दोस्तों, आज मैं roti, chapati और phulka, इनमें क्या अंतर है बताऊंगी। आप सोच रहे होंगे इसमें कौन सी नई बात है, ये तो हमें पता ही है, पर ऐसा नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं रोटी की। रोटी तो हम सभी अपने घर में बनाते हैं, खाते भी हैं और खिलाते भी हैं। जब हम आटे की लोई को बेलकर तवे पर डालते हैं और उसे सेकते वक्त तवे पर ही फुलाते हैं तो हमारी रोटी बनकर तैयार हो जाती है। एक छोटी गेहूं की रोटी जो करीब छः या सात इंच की होती है, उस रोटी में लगभग सत्तावन कैलोरी होती है। रोटी को बिना घी लगाए खाने से हमें कैलोरी की मात्रा कम होती है और घी लगाने से कैलोरी बढ़ जाती है। रोटी भारत, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, मलेशिया में सामान्य रूप से रोज़ के भोजन में खाई जाती है। यह आटे एवं पानी के मिश्रण को गूंदकर उससे बनी लोई को बेलकर गैस या चूल्हे में पकाई जाती है। एक रोटी में हमें 26 ग्राम प्रोटीन मिलता है। अब बात करते हैं चपाती की। जब हम आटे की लोई को बेलकर तवे पर डालते हैं और सेकते वक्त वो बिल्कुल भी नहीं फूलती, सिर्फ उस पर सुनहरी लाइनें सी दिखाई देती हैं, तो उसे चपाती कहते हैं। ये थोड़ी सख्त होती है। चपाती भी रोटी का ही एक प्रकार है, इसलिए इसमें भी कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ एसेंशियल न्यूट्रिशंस भी होते हैं। गेहूं प्रोटीन, फैट और फास्फोरस, मैग्नीशियम और आयरन का सबसे अच्छा पोषक तत्व माना जाता है। अब आखिर में बात करते हैं फुलके की। फुल्का मतलब फूल जैसी पतली पतली हल्की रोटी। जब हम आटे की लोई को बेलकर तवे पर डालते हैं और दोनों तरफ से हल्का सा सिक जाने पर तवे से हटाकर सीधे गैस की आंच पर सेकते हैं तो इसे ही फुल्का कहा जाता है। इसी फुलके को हम मुलायम व पतली रोटी के नाम से भी जानते हैं। हमारे भारत में दाल, चावल और रोटी लगभग हर घर में खाई जाती है। सर्दियों में तो तवे से गरम-गरम रोटी बहुत ही स्वाद लगती है। एक फुलके में करीब सत्तावन कैलोरी होती है। वैसे तो लोग दो या तीन रोटी ही एक मील में खाते हैं, लेकिन जो अपने वज़न को थो-, लेकर थोड़ा परेशान रहते हैं, अपने भोजन में रोटी कम करके सब्जी, दाल आदि ज़्यादा खा सकते हैं। तो दोस्तों, कहने का मतलब यही है कि जो रोटी हम सेकते वक्त तवे पर फुलाते हैं वह रोटी कहलाती है। इसी प्रकार जब हम तवे पर रोटी सेकते हैं लेकिन वह अच्छे से फूलती नहीं है, उसे हम चपाती कहते हैं। और आखिर में जब रोटी को हम तवे पर नहीं बल्कि सीधा गैस पर फुलाते हैं तो उसे फुल्का कहा जाता है। ये खाने में एकदम पतली और हल्की मुलायम होती है। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें जो आपके साथ शेयर की। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.